हेलो फ्रेंड्स, आज का अपना टॉपिक है polymorphism in coelenterates. Polymorphism यानी बहुरूपता। बहुरूपता का मतलब है जब एक ही जंतु में, यहाँ परिभाषा लिखी हुई है, एक ही जंतु में विभिन्न कार्यों के संपादन के लिए एक से अधिक प्रकार के स्वरूप पाए जाते हैं, तो इस चीज़ को क्या कहते हैं? बहुरूपता। यानी जंतु तो एक ही है, अलग-अलग कार्यों के लिए अलग-अलग उसके क्या हैं, स्वरूप हैं, तो इन्हें क्या कहेंगे? polymorphism कहेंगे। और उस जंतु को, उस जंतु को जिसमें विभिन्न प्रकार के जीवक या ज़ॉइड्स पाए जाते हैं, उसे क्या कहेंगे? बहुरूपी जंतु या पॉलीमॉर्फिक एनिमल। और एनिमल्स के अंदर फाइलम coelenterates के अंदर जो सदस्य होते हैं उनमें बहुरूपता या polymorphism कॉमन है। ठीक है, तो हमारे सिलेबस में यही है polymorphism in coelenterates. इसे हम कुछ एग्जाम्पल्स के साथ में करते हैं। पहले तो हम लेते हैं बेसिक फॉर्म्स ऑफ polymorphism, यानी बहुरूपता के जो बेसिक फॉर्म कौन-कौन से हैं। दो हैं, पॉलिप एंड मेड्यूसा फॉर्म। ठीक है, तो पॉलिप शब्द आते ही हमारे दिमाग के अंदर एग्जाम्पल आना चाहिए किसका? हाइड्रा का। ये हाइड्रा का एग्जाम्पल है। तो पॉलिप शब्द आते ही हमारे दिमाग में क्या आना चाहिए? हाइड्रा का डायग्राम आना चाहिए। तो यहाँ आप देखो हाइड्रा कैसा है, सिलेंड्रिकल है, यानी लंबा और बेलनाकार संरचना है। ठीक है, ये स्थानबद्ध है, एक सरफेस से अटैच है किसी सरफेस से, और जो स्वतंत्र सिरा है उसके ऊपर क्या पाया जाता है? माउथ पाया जाता है। और माउथ जो है वो किससे घिरा हुआ रहता है? टेंटिकल्स से घिरा हुआ रहता है। तो जहाँ माउथ पाया जाता है इसको क्या कहते हैं? Oral surface. और जो सरफेस किसी सबस्ट्रेट से अटैच है उसको क्या कहते हैं? एबोरल सरफेस। ठीक है, और जो है हाइड्रा के अंदर जो रिप्रोडक्शन होता है वो होता है एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन बाय बडिंग, यानी मुकुलन के द्वारा। बेस पर कलिकाएं बनती हैं और ये कलिकाएं बढ़ती हैं, फिर यहाँ माउथ बन जाएगा, यहाँ टेंटिकल्स बन जाएंगे फ्री एंड पर, उसके बाद में ये हिस्सा यहाँ से सेपरेट होकर के जो है दूसरी जगह स्थानबद्ध हो जाएगा। तो रिप्रोडक्शन किस तरह से हो रहा है इसमें? एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन बाय बडिंग। तो जब शब्द आता है पॉलिप, जब शब्द आता है पॉलिप तो हमारे दिमाग में डायग्राम आना चाहिए हाइड्रा का। और जब शब्द आता है कौन सा? मिड्यूसा, तो मिड्यूसा शब्द आते ही यानी मिड्यूसा रूप आते ही हमारे दिमाग में एग्जाम्पल आना चाहिए ऑरेलिया। ऑरेलिया आप यहाँ डायग्राम देख रहे हो, छतरी के जैसी संरचना है। छतरी के जैसी संरचना में ये जो कॉन्वेक्स वाला जो पार्ट है इसे कहते हैं एक्स अम्ब्रेला पार्ट, और अंदर का जो यानी कॉन्केव वाला जो सरफेस है उसे कहेंगे सब अम्ब्रेला पार्ट।
और सब अम्ब्रेला पार्ट, जैसे हमारी छतरी के अंदर उसको पकड़ने के लिए हत्था होता है, तो इस तरह से इसके अंदर भी हत्था यानी हस्तक होता है, छोटा हस्तक है। हस्तक के स्वतंत्र सिरे पर माउथ होता है और छतरी का जैसे किनारा है ये, तो इस किनारे के ऊपर क्या पाए जाते हैं? स्पर्शक पाए जाते हैं, टेंटिकल्स पाए जाते हैं, ठीक है। ये ऑरेलिया जो है ये ब्लू कलर का होता है, ट्रांसपेरेंट होता है और यहाँ ट्रांसपेरेंट है तो यहाँ हमें सी के शेप के चार गोनैड्स जो हैं स्पष्ट दिखाई देते हैं। और यहाँ जो सब अम्ब्रेला पार्ट है, यहाँ से लटकते हुए चार क्या हैं? ओरल आर्म्स हैं। माउथ की साइड में आर्म्स हैं, इसलिए इनको क्या कहते हैं? ओरल आर्म्स। तो ये हम कह सकते हैं कि ये बेसिक स्ट्रक्चर है किसका? मिड्यूसा का। तो इस तरह से जब हमारे आता है दो बेसिक फॉर्म पॉलिप और मिड्यूसा, तो हमारे दिमाग में एग्जाम्पल आना चाहिए हाइड्रा का पॉलिप के लिए और ऑरेलिया का मिड्यूसा के लिए। अब हम लेते हैं कंपैरेटिव स्टडीज़ की। सबसे पहला कंपैरिजन आता है शेप में। पॉलिप का शेप कैसा है? लंबा, बेलनाकार, नलिकाकार, जबकि मिड्यूसा कैसी है? घंटी या छत्ताकार यानी छतरी के जैसा। पॉलिप कैसे होते हैं? स्थानबद्ध होते हैं, जबकि मिड्यूसा क्या है? स्वतंत्र रूप से तैरने वाले। पॉलिप में जो एबोरल सरफेस है उसके द्वारा तो वो सतह से चिपका हुआ है, और जो ओरल सरफेस है उधर माउथ है, इसलिए उसका नाम ओरल सरफेस है, और माउथ जो है वो स्पर्शक से घिरा हुआ होता है। जबकि मिड्यूसा के अंदर बताया आपको कॉन्वेक्स वाला सरफेस एक्स अम्ब्रेला सरफेस कहलाता है, कॉन्केव वाला सरफेस सब अम्ब्रेला सरफेस कहलाता है। सब अम्ब्रेला सरफेस पर एक हस्तक होता है मध्य में जिस पर माउथ प्रेजेंट होता है, ठीक है, और जो किनारे हैं इसके मार्जिन है उसके ऊपर क्या है? टेंटिकल्स पाए जाते हैं। और इनका फंक्शन, पॉलिप का मेन फंक्शन होता है भोजन ग्रहण करना और सुरक्षा प्रदान करना, और इसमें जो जनन है वो अलैंगिक प्रकार का होगा बडिंग के द्वारा, मुकुलन के द्वारा। और मिड्यूसा का मेन फंक्शन क्या होता है? प्रकीर्णन, यानी कि मूवेबल है ना, एक स्थान से दूसरे स्थान पर पहुंच सकते हैं ये, और इनमें लैंगिक जनन होगा, इनमें क्या होगा? सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है, ठीक है। तो इस तरह से पॉलिप और मिड्यूसा का कंपैरेटिव हम आराम से कर सकते हैं। बस हमें क्या करना है, पॉलिप में हम एग्जाम्पल याद रखें हाइड्रा, और मिड्यूसा में हम एग्जाम्पल याद रखें ऑरिलिया, ठीक है। अब हम लेते हैं आगे कुछ एग्जाम्पल जिनमें डाईमॉर्फिज्म है, ट्राईमॉर्फिज्म है और पेंटामॉर्फिज्म के कुछ एग्जाम्पल हम इसमें लेते हैं coelentrates में। सबसे पहले हम एग्जाम्पल लेते हैं एक ऐसा एनिमल सीलेंट्रेट का जिसमें एक ही एनिमल में द्विरूपता है।
एक ही एनिमल में द्विरूपता है तो क्या कहलाएगा? डाईमॉर्फिज्म। और इसका बेस्ट एग्जाम्पल है ओबेलिया। ये आप ओबेलिया का डायग्राम देख रहे हो। टोटल ओबेलिया स्थानबद्ध है। इसके अंदर दो तरह के जॉइड होते हैं, गैस्ट्रोजॉइड एंड गोनोजॉइड। गैस्ट्रोजॉइड को हाइड्रेंथ भी कह सकते हैं और गोनोजॉइड को ब्लास्टोस्टाइल भी कह सकते हैं। आप यहाँ देखो, गैस्ट्रो जहाँ शब्द आता है उसका मतलब है भोजन से संबंधित, ठीक है। और गोनो जहाँ शब्द आता है गोनैड, मतलब गोनैड्स उपस्थित हैं तो रिप्रोडक्शन से संबंधित, ठीक है। तो एक ही एनिमल है ये ओबेलिया, लेकिन इस एक एनिमल में दो स्वरूप है, दो प्रकार के जॉइड है, जिनका स्ट्रक्चर अलग है, जिनका फंक्शन अलग है। कौन कौन से हैं वो? गैस्ट्रोजॉइड एंड गोनोजॉइड। गैस्ट्रोजॉइड में आप क्या देख रहे हो यहाँ पर स्वतंत्र सिरे पर माउथ है and mouth is surrounded by tentacles, और इसका काम है पूरी कॉलोनी, पूरी कॉलोनी के लिए भोजन ग्रहण करना, ठीक है। और गोनोजॉइड जो है, गोनोजॉइड का आप देख रहे हो यहाँ पर माउथ नहीं प्रेजेंट है, तो यहाँ क्या होगा, गोनोजॉइड के अंदर बडिंग होगी और बडिंग के द्वारा इसमें क्या बनेंगे, मिड्यूसा बनेंगे। और जब ये मिड्यूसा बन जाएंगे तो इसके बाहर ये गोनोपोर, गोनोपोर यानी ये छिद्र है, ये छिद्र ओपन होगा और यहाँ से ये मिड्यूसा जो है इससे रिलीज हो जाएंगे। तो ये मिड्यूसा इसमें किस प्रोसेस के द्वारा बने हैं, बडिंग के द्वारा बने हैं। इस तरह से एक ही कॉलोनी, एक ही कॉलोनी या एक ही एनिमल में दो अलग-अलग प्रकार के स्वरूप हैं जो अपने अपने कार्य के अनुसार इनकी संरचना है, ठीक है। तो इसका बेस्ट एग्जाम्पल है डाइमॉर्फिज्म का ओबेलिया। इसको हम कंपैरेटिव भी साइड में यहाँ बता दें, गैस्ट्रोजॉइड और गोनोजॉइड। एक कॉलोनी में गैस्ट्रोजॉइड की संख्या अधिक होती है गोनोजॉइड के कंपेयर में। गैस्ट्रोजॉइड जो है हाइड्रा के समान होते हैं, जबकि गोनोजॉइड जो है क्लब के समान होते हैं। गैस्ट्रोजॉइड के स्वतंत्र सिरे पर मुख और स्पर्शक होते हैं, गोनोजॉइड में मुख और स्पर्शक नहीं पाए जाते हैं। गैस्ट्रोजॉइड का कार्य होता है कॉलोनी के लिए पोषण ग्रहण करना, और गोनोजॉइड का कार्य होता है इसमें अलैंगिक जनन होगा, जिसके यानी मुकुलन के द्वारा मिड्यूसा बनते हैं, ठीक है। तो अब हम लेते हैं यहाँ पर दूसरा एग्जाम्पल इसका ट्राईमॉर्फिज्म। ट्राईमॉर्फिज्म यानी ऐसा एनिमल coelenterate का जिसमें एक ही एनिमल में तीन स्वरूप हैं।
जिनका अलग अलग कार्य है या कार्य के अनुसार अलग अलग तीन प्रकार के जॉइड इसमें पाए जाते हैं। और ये एग्जाम्पल है प्लूम्यूलेरिया। प्लूम्यूलेरिया के अंदर गैस्ट्रोजॉइड, गोनोजॉइड तो है ही है, इसके अलावा तीसरे प्रकार का जो जॉइड है वो है डेक्टाइलोजॉइड। अब गैस्ट्रोजॉइड और गोनोजॉइड को दोबारा डिस्क्राइब करने की जरूरत नहीं है, इनके फंक्शन, इनका स्ट्रक्चर हम सेम टू सेम लिख देंगे। अब आता है डेक्टाइलोजॉइड। डेक्टाइलोजॉइड को अंगुली जीवाब या निमेटोफोर यानी सूत्रधर भी कहते हैं। इसे इससे इसलिए कहते हैं क्योंकि डेक्टाइलोजॉइड जो है इसमें माउथ और टेंटेकल्स नहीं पाए जाते हैं। अब माउथ नहीं है इसका मतलब पोषण का कार्य तो इसका नहीं है। तो इसमें क्या है, इसमें दंश कोशिकाएं यानी निमेटोसाइट्स के लिए और आसंजक कोशिकाओं के लिए बैटरीज पाई जाती हैं। बैटरीज, बैटरी का काम क्या होता है, चार्ज करना, ठीक है। तो बैटरीज पाई जाती हैं किन के लिए, निमेटोसाइट्स के लिए। तो इसका मतलब डेक्टाइलोजॉइड या जिसे निमेटोफोर कह सकते हैं, इनका कार्य होता है पूरी जो कॉलोनी है उसकी सुरक्षा करना और शिकार को पकड़ना, ठीक है। तो ये हो गया डेक्टाइलोजॉइड का कार्य। और ये एग्जाम्पल हो गया किसका, ट्राईमॉर्फिज्म प्लूमुलेरिया, जिसमें क्या बताया, गैस्ट्रोजॉइड, गोनोजॉइड और टेक्टाइलोजॉइड प्रकार के जीवाप या जॉइड्स पाए जाते हैं। तीनों की संरचना अलग-अलग है और कार्य भी अलग-अलग है। अब हम एक और एग्जाम्पल लेते हैं, पेंटामॉर्फिक एनिमल। पेंटामॉर्फिज्म ये पाया जाता है coelentrates के हाइड्रेक्टीनिया में। हाइड्रेक्टीनिया में यहाँ एक इसका डायग्राम शो किया है मैंने यहाँ पर। यहाँ आप देख रहे हो ये जो कॉलोनी है हाइड्रेक्टीनिया की, इसके अंदर पांच प्रकार के जॉइड हैं। गैस्ट्रोजॉइड, गैस्ट्रोजॉइड का क्या काम है, पोषण का कार्य, यानी पूरी कॉलोनी के लिए भोजन लेना। तो इसमें मुख और स्पर्शक पाए जाते हैं और इसमें जठर वाहिनी गुहा भी पाई जाती है, गैस्ट्रोवास्कुलर कैविटी। तो पूरी कॉलोनी के लिए पोषण का काम करता है ये गैस्ट्रोजॉइड। दूसरा है गोनोजॉइड। गोनोजॉइड मतलब इनमें लैंगिक जनन होगा, ठीक है, तो ये रिप्रोडक्शन से संबंधित है। तीसरा है डेक्टाइलोजॉइड, जो अभी हमने पढ़ा, जिसका कार्य है सुरक्षा का कार्य, क्योंकि इनके अंदर निमेटोसाइट्स के लिए या दंश कोशिकाओं के लिए बैटरीज पाई जाती हैं, ठीक है। चौथा टाइप है टेंटिकुलोसाइट। टेंटिकुलोजॉइड जो है टेंटेकल शब्द से बना है, टेंटेकल मतलब स्पर्शक, यानी यह संवेदांग का कार्य कर रहा है। ये पूरी कॉलोनी के लिए संवेदांग का कार्य करेगा। और पांचवा है स्केलेटल शब्द से बना है स्केलेटलोजॉइड। स्केलेटल यानी बॉडी को क्या करेगा, पूरी कॉलोनी को जो है मजबूती प्रदान करना। तो ये काइटिन के बने हुए उभार होते हैं। क्या होते हैं ये? काइटिन के बने हुए उभार। इस तरह से एक ही एनिमल है और इस एक एनिमल में हाइड्रेक्टिनिया में पांच प्रकार के जॉइड हैं। तो यह संरचना में अलग-अलग है और कार्य भी इनका अलग-अलग है। ठीक है, तो ये एग्जाम्पल हो गया किसका, पेंटामॉर्फिक का, जिसमें गैस्ट्रोजॉइड, गोनोजॉइड, डेक्टाइलोजॉइड, टेंटेक्यूलोजॉइड और स्केलेटलोजॉइड प्रकार के जो है जीवाब पाए जाते हैं, जो संरचना में अलग है और कार्य भी अलग है। अब हम लेते हैं modification of polyps. Polyp basic structure है ना, पॉलिप और मेड्यूसा। तो मॉडिफाइड पॉलिप्स, मॉडिफाइड पॉलिप्स में आते हैं तीन प्रकार से, गैस्ट्रोजॉइड, डेक्टाइलोजॉइड और गोनोजॉइड। तीनों ही एक प्रकार से पॉलिप फॉर्म के हैं और अकॉर्डिंग टू their function इनका स्ट्रक्चर में थोड़ा सा डिफरेंस पाया जाता है। पहला हम लेते हैं gastrozoid. Gastrozoid as the name indicates किससे संबंधित होगा, न्यूट्रिशन से। तो इसका काम है पूरी कॉलोनी के लिए न्यूट्रिशन प्राप्त करना या पोषण प्राप्त करना। यहाँ आप देखो इसकी संरचना कैसी होती है। मेन जो है ये बॉडी इसकी ये सिलेंड्रिकल है, सिलेंड्रिकल बॉडी है। इसके स्वतंत्र सिरे पर माउथ पाया जाता है और इस बॉडी जो सिलेंड्रिकल बॉडी है इसके आधार वाले भाग पर यहाँ पर एक बड़ा क्या पाया जाता है, लंबा लॉन्ग हॉलो कॉन्ट्रैक्टाइल टेंटेकल, यानी लंबा खोखला संकुचनशील टेंटेकल पाया जाता है। इस टेंटेकल पर, इस टेंटेकल पर क्या है, निमेटोसाइट्स के लिए बैटरीज हैं, बैटरीज फॉर निमेटोसाइट्स। ठीक है, तो ये होती है संरचना किसकी, गैस्ट्रोजॉइड। ये है मॉडिफाइड प्रकार का पॉलिप जिसमें माउथ है और इसके आधार वाले भाग से एक लंबा खोखला संकुचनशील टेंटेकल स्पर्शक निकला रहता है, जिसके ऊपर दंश कोशिकाओं के लिए बैटरीज होती हैं। और इसका काम क्या बताया, पूरी कॉलोनी के लिए पोषण जो है प्राप्त करना। इसी का दूसरा मॉडिफाइड रूप है पॉलिप का डेक्टाइलोजॉइड। डेक्टाइलोजॉइड का क्या फंक्शन बताया था, प्रोटेक्शन, सुरक्षा। ठीक है, इसका भी देखो जो मेन बॉडी है ये सिलेंड्रिकल है, लेकिन इसके स्वतंत्र सिरे पर माउथ नहीं है, तो भोजन का काम इसका नहीं है, पोषण प्रदान करने का काम इसका नहीं है। इसके आधार वाले भाग से एक लंबा टेंटिकल निकला रहता है, जो ब्रांच्ड भी हो सकता है या नहीं भी हो सकता है। एक लंबा टेंटिकल है, इस टेंटिकल पर खुद दंश कोशिकाएं हैं। क्या है यहाँ पर? दंश कोशिकाएं। जिस तरह से किसी दुश्मन का सामना करना है तो हथियार हाथ में ले रखा है, तो यहाँ डेक्टाइलोजॉइड का जो टेंटिकल है, इस टेंटिकल में खुद दंश कोशिकाएं हैं, निमेटोसाइट्स हैं। तो यह पूरी कॉलोनी का प्रोटेक्शन का कार्य करते हैं। ये है मॉडिफाइड पॉलिप डेक्टाइलोजॉइड। थर्ड जो मॉडिफाइड पॉलिप है वो है गोनोजॉइड। नाम से ही पता चल रहा है फंक्शन तो इसका क्या है, इसमें बडिंग होगा जिसके द्वारा मेड्यूसा बनेंगे, ठीक है। अब यहाँ आप देखो इसमें क्या होता है, व्रंत यानी ये ब्रांचेस हैं, और इन ब्रांचेस को, इन ब्रांचेस को कहेंगे गोनेंड्रॉन। क्या कहेंगे इनको? गोनेंड्रॉन, ठीक है। इन ब्रांचेस पर अंगूर के गुच्छे के जैसे ये संरचनाएं बनी हुई हैं, तो इन संरचनाओं को कहेंगे गोनोफोर। और इन अंगूर के जैसी जो संरचनाएं बनी हुई हैं इसमें होते हैं क्या, इसमें बनेंगे जो है, इसमें है गोनैड्स, तो उसको क्या कहेंगे? गोनोपेल्पॉन। तो तीन शब्द हो गए, ब्रांचेस जिन पर ये गोनोफोर्स हैं और गोनोफोर्स में गोनोपेल्पॉन है, और इनका फंक्शन क्या है, पूरी जो कॉलोनी है इसका रिप्रोडक्शन से संबंधित इसका फंक्शन है। इसमें बडिंग होगी और बडिंग के द्वारा मेड्यूसा जीवाब यानी मेड्यूसा जॉइड्स उत्पन्न होंगे। तो ये हैं तीन मॉडिफिकेशन ऑफ पॉलिप्स, ठीक है। अब हम लेते हैं modification of medusa. Modification of medusa जो छतरी के जैसी संरचना है, तो उसमें किस प्रकार का मॉडिफिकेशन है, चार टाइप के मॉडिफिकेशन है। कौन-कौन से हो गए? Pneumatophore, nectophore, phylozoids and gonophore. अब हम एक एक को लेकर करते हैं। न्यूमेटोफोर, न्यूमेटोफोर जो है ऑर्डर साइफेनोफोरा के अधिकांश जंतुओं में पूरी जो कॉलोनी है उस कॉलोनी के सिरे पर गैस से भरा आशय होता है या ब्लेडर होता है। तो ये गैस से भरा आशय मतलब इसका क्या काम है, पूरी कॉलोनी को फ्लोटिंग में हेल्प करना, तैरने में मदद करना। तो न्यूमेटोफोर का कार्य है helps in floating of colony. और ये न्यूमेटोफोर जिन एनिमल्स में पाया जाता है उसके कुछ एग्जाम्पल हैं, जैसे फाइजेलिया। फाइजेलिया जिसे हम कॉमन क्या कहते हैं, पुर्तगाल का सिपाही। तो फाइजेलिया में ये जो न्यूमेटोफोर है यह बड़ा होता है साइज में, दूसरा एग्जाम्पल है पॉर्पेटा। पॉर्पेटा के अंदर जो न्यूमेटोफोर है ये डिस्क शेप का होता है। तीसरा एग्जाम्पल है वेलिला। वेलिला के अंदर भी न्यूमेटोफोर होता है जो पतला होता है और खड़ा हुआ होता है। यहाँ आप डायग्राम देखो, ये है किसका, फाइजेलिया का डायग्राम है। फाइजेलिया एनिमल है ये। इसमें आप पूरी कॉलोनी में देखो ऊपर की तरफ, यहाँ ऊपर की तरफ ये, ये वायु से भरा हुआ है, लगभग छतरी के जैसा है, फिल्ड विद एयर। तो ये क्या है, न्यूमेटोफोर, गैस फिल्ड पॉलिप। तो इसका क्या काम है, आ, पूरी कॉलोनी को फ्लोटिंग में हेल्प करेगा। इसी तरह से यहाँ आप देखो ये वेलेला, वेलेला के अंदर क्या है, डिस्क शेप, ये डिस्क के शेप का, डिस्क के शेप का जो है न्यूमेटोफोर होता है, ठीक है, डिस्क के शेप का न्यूमेटोफोर है। और ये है पॉर्पेटा। तो इस पॉर्पेटा में यहाँ पर आप देखो ये पतला ट्रांसपेरेंट, पतला ट्रांसपेरेंट न्यूमेटोफोर है, ठीक है। तो इस तरह से न्यूमेटोफोर क्या है, modified medusa form, modified medusa form. और इसका मेन काम क्या है, helps in floating of colony, helps in floating of colony. दूसरा मॉडिफिकेशन रूप है इसका नेक्टोफोर। नेक्टोफोर में भी क्या है, ये भी फ्लोटिंग जॉइड है, फ्लोटिंग जॉइड है यानी पूरी कॉलोनी को तैरने में मदद करेगा। इसके अंदर माउथ, टेंटेकल और मैनुब्रियम, यानी ना तो इसमें मुख होता है, ना स्पर्शक होते हैं, ना हस्तक होता है। तो इसका मतलब भोजन से संबंधित तो इसका काम नहीं है। फिर ये लोकोमोशन में कैसे हेल्प करता है, इसमें चार रेडियल कैनाल्स और एक सर्कुलर कैनाल पाई जाती है। जैसे मान लो ये छतरी के जैसी संरचना है, छतरी के जैसी संरचना है तो चार रेडियल कैनाल हैं, ये चार रेडियल कैनाल हैं और एक जो है सर्कुलर कैनाल है। और इसमें क्या है, मस्कुलर लेयर हाईली डेवलप्ड है। तो मसल्स मतलब लोकोमोशन से संबंधित, तो इन मसल्स के कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन के कारण ये जो पार्ट है इसका, ये हेल्प करता है किसमें, लोकोमोशन में। और इस तरह का जो मॉडिफाइड रूप है जिसके अंदर चार रेडियल कैनाल और एक सर्कुलर कैनाल है और हाईली मस्कुलर है और भोजन वोजन का इसका कोई काम नहीं है, ये फ्लोटिंग में हेल्प करता है, ये कहलाता है नेक्टोफोर, ठीक है। तीसरा मॉडिफाइड रूप है इसका फाइलोजॉइड। फाइलोजॉइड यानी कि इनका, इसका जो स्ट्रक्चर है फाइलोजॉइड का, ये मेड्यूसा से भिन्न है, यानी छतरी के जैसा नहीं है, लेकिन इसकी उत्पत्ति मेड्यूसा से होती है। तो इसकी शेप कैसी होती है, लीफ के जैसी, हेलमेट के जैसी या शील्ड के जैसी।
और इसका जो अधिचर्म है यानी आउटर जो लेयर है इसकी, एपिडर्म जो है, इसमें दंश कोशिकाएं पाई जाती हैं, निमेटोसाइट्स पाई जाती हैं। तो जहाँ निमेटोसाइट है मतलब उसका कार्य क्या है? अन्य जीवाभों की रक्षा करना। दंश कोशिकाएं हैं तो अन्य जीवाभों की रक्षा करने का इसका कार्य है, ठीक है। फिर हम लेते हैं fourth modified form of medusa, gonophore. Gonophore नाम से पता चल रहा है किससे संबंधित होगा, रिप्रोडक्शन से संबंधित, यानी गोनाड्स इसमें पाए जाते हैं। तो यह निवहक में अलग-अलग ब्रांचेस पर भी हो सकता है या पॉलिपजॉइड जो है उसमें एक साथ एक समूह में भी उपस्थित हो सकता है। एग्जाम्पल है फाइजेलिया के अंदर तो गोनोफोर उभयलिंगी होते हैं और कुछ ऐसे भी एनिमल हैं जिनमें यह एक लिंगी हो सकते हैं या होते हैं। इनकी शेप बेल शेप की होती है, रेडियल कैनाल्स इसमें पाई जाती हैं, गोनैड्स इसमें पाया जाता है और मैन्यूब्रियम भी इनमें पाए जाते हैं। और इनके अंदर क्या नहीं पाया जाता है? माउथ और टेंटेकल। तो माउथ और टेंटेकल क्योंकि इनमें पोषण से संबंधित नहीं है, इनका कार्य किससे संबंधित है? रिप्रोडक्शन से संबंधित है, ठीक है। तो इस तरह से ये है four modification of medusa, pneumatophore, nectophore, phylozoid and gonophore. तो इनकी संरचना भी अलग-अलग है और कार्य भी अलग-अलग है। अब आप यहाँ फाइजेलिया का एक डायग्राम देखो पहले। फाइजेलिया के अंदर, जिसे पुर्तगाल का सिपाही कहते हैं, ये पूरे एक ही एनिमल है, लेकिन एक ही एनिमल में अलग-अलग प्रकार के क्या हैं, जॉइड हैं फंक्शन के अकॉर्डिंग। ये तो हो गया न्यूमेटोफोर, गैस फील्ड पॉलिप जो उसको तैरने में हेल्प करेगा, ठीक है। ये है गोनोजॉइड। गोनोजॉइड का क्या काम है? रिप्रोडक्शन में हेल्प करना। गैस्ट्रोजॉइड यानी डाइजेशन में हेल्प कर रहा है पूरी कॉलोनी के। डेक्टाइलोजॉइड यानी प्रोटेक्शन के लिए है ये, कैचिंग प्रे, ठीक है। और कॉइल्ड, कॉइल्ड स्टिंगिंग टेंटेकल्स यानी ये जो स्पर्शक हैं और इन ये कुंडलित प्रकार के हैं और इनमें निमेटोसाइट्स है, इसलिए स्टिंगिंग टेंटेकल्स। तो एक ही एनिमल में अलग-अलग प्रकार के क्या हैं, ये जॉइड हैं जिनकी संरचना अलग है और कार्य भी अलग-अलग है। इसी तरह से ये एग्जाम्पल है वेलिला। वेलिला के अंदर भी आप देखो यहाँ पर एक तो क्या बताया था इसके अंदर, ये न्यूमेटोफोर है, न्यूमेटोजॉइड्स, ये न्यूमेटोजॉइड है डिस्क शेप का, ठीक है। इस ये है ब्लास्टोस्टाइल्स, ये क्या है, ब्लास्टोस्टाइल्स यानी गोनोजॉइड जिसे हम कहेंगे, जिसके अंदर मेड्यूसा बर्ड्स हैं। इन बर्ड्स से आगे क्या बनेगा, मेड्यूसा रिलीज होंगे।
और ये है फिशिंग टेंटिकल विद निमेटोसिस्ट, ये टेंटिकल्स हैं जिनमें निमेटोसिस्ट हैं, ठीक है। और ये है फ्लोट कंसंट्रेशन, यानी ये डिस्क शेप का जो है फ्लोट में हेल्प करेगा ये। तो इस तरह से इसके अंदर वेलेला में भी polymorphism है। और ये है पॉर्पेटा, पॉर्पेटा के अंदर भी आप देखो ये एनिमल है, तो इस एनिमल के अंदर जो है गैस्ट्रो गोनोजॉइड, ये गोनोजॉइड अलग है, डेक्टाइलोजॉइड प्रोटेक्शन का कार्य करेगा, गैस्ट्रोजॉइड जो है पोषण का कार्य करेगा, न्यूमेटोफोर हेल्प करेगा तैरने में, और डेक्टाइलोजॉइड सुरक्षा में हेल्प करेगा। तो ये पॉर्पेटा, ये किसका है एंड कौन सा एनिमल है, पॉर्पेटा, ठीक है। तो इस तरह से हमने पढ़ा coelentrates के अंदर polymorphism. That's all about the topic. Thank you.